कमस्ते आप सबी का बहुत बहुत स्वाकत है सोसल वर्ग गाइट में जहां पे मैं लेकर आती हूं सोसल वर्ग से जुड़ा हुआ बहुत सारा निव अपडेट्स, रिकूर्मेंट, साथ ही जॉब वेकेंसी और कुछ ने करने कंसिप्ट्स सोसल वर्ग फेटरिनिटी के लिए सिचाय यूम जन संसाधन विभाग और यहां पे हडियाना में गॉवर्ण्मेंट वेकेंसी आई है यहां पे साती पड़ामर्त समाज सेवी संस्थान में सोसल वर्ग के लिए जौ वेकेंसी आई है जहां पे social workers का requirement है the department is looking for the self-reven motivated and the passionate person to engage with the अटल बहुजल योजना हर्याना he will have to work closely with the SPMU and the respective DPMU on handling the multiple responsibilities as IC expert यानि कि IEC expert की ये vacancy है और यहां पे अटल बहुजल योजना जो की हर्याना government द्वार चलाए जाता है under the irrigation and the water resource department government of हर्याना उसके लिए यहां पे recruitment की जा रही है qualification and the experience required for this position is master degree in social work, ruler development, water policy and governance, communication, sociology, social science, agriculture, geography और any other relevant field from the recognized university यहां पे सबसे पहले master degree in social work दिया गया है so it is very important for the social worker who have at least minimum two year of relevant work experience in handling IEC and the capacity building and program and the management and the community mobilization or communication or social and interdisciplinary research documentation in water, wash, agriculture, ruler development or related relevant project dissertation and the project work was part of the mandatory curriculum of the post-graduation will be considered as experience excellent written and oral communication in both the language Hindi and English experience in CV module and the IEC material development in water, ruler development, community, mobilization, agriculture अगर आपका इस सब पहे काम है अगर experience है तो आपको एक preference मिलेगा आपको preferred क्या जाएगा experience in state and the district level management will be preferred साथी experience in working with NGO and government officer is desirable excellent knowledge of office 365 and the google workshop Google workspace आपका आपको आपको शापको आपको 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 अपच्पा काईए साथी ability to work independently in the meet deadlines and the ability to work comprehensively with the multiple assignment simultaneously familiarity with the participatory groundwater management यानि कि आपको इस प्रोजेक्ट पर जब आप काम करेंगे तो आपको ट्रेवल करना पड़ सकता है जो कि किसी भी सूरत में आपको इससे छूट नहीं दिया जाएगा टोटल नंबर अफ पोजिशन की बात करें दियारर सेवन आईसी एक्सपर्ट की यहाँ पर रिक्यूर्मेंट हो रही है जिसमें मांस्टर अफ सोसल वर्क विज टू यर अफ वर्क एक्सपरेंस वाले अपलाई कर सकते हैं साथी आईएसी एक्सपर्ट विल बी पेड जॉब फी ओफ फोटी थाउजन पर मंत यहाँ पर चालीस अर पर मंत आपको ऐसे सैलरी दी जाएगी साथी अगर हाइरिंग की बात करें तो परजेक्ट का जो रिकुर्मेंट होगा वो 31 मार्ट 2025 के लिए होगा यानि कि तीन साल के लिए रिकुर्मेंट की जाएगी साथी हर एक साल मतल हर नेक्स्ट यहर एक साल पूर्णे पर आपका पांच परसेंट जो मंतली सैलरी है उस पर इंक्रीमेंट मिलेगा साथी विदेन डिस्टिक नो टिये और यानि कि ट्रेवल अलाउंस और जो होता है डेली अलाउंस विल भी नहीं बी गिवन बट जर्नी बियोंड जुरिडिक्शन टीये डीये विल बिड एड्मिशन विद अप्रायर अप्रूवल अफ द रिस्पेक्टिव डीपी अम्यू नोडल ओफिसर अफिसर अग्ट यानि कि आपको अगर काम के सिलसिले में कहीं भी जाना आना होगा तो उसका आपको टीये और डीये भी मिलेगा तो यह अच्छी पात है कि आपको ट्रेवल एनाउंस और डिली एनाउंस भी मिलेगा अगर आपको काम के सिलसिले से कहीं भेजा जाएगा बात करें लास्ट डेट ऑफ द अप्लिकेशन की तो यहां पे 16th March 2020 अप्टू टू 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 एल पीम यानि कि आज से आपके पास दो दिन का वक्त है आप इसको अप्लाइगए कर सकते हैं बारा बज़े से पहले तक डप लीकेशन विल भी सब्जेक्ट डू थ्री कैट यहां टेक्निकल टेस्ट की जाएगी साथ ही इंटर्वियू होगा तीन तरह से आपके टोटल मार्किंग की जाएगी उसके स्कोर पर साथ में आपका बा बास के साथ कम किया है तो पांच मार्क मिलेगा इस तरह से अलग-अलग एजुकेशनल चीजों पे अलग-अलग मार्किंग की गई है सेकेंड स्टेज में आपका स्कील टेस्ट होगा जिसमें क्रियेटिव राइटिंग कॉम्मुनिकेशन गूगल वरक स्पेस और इस सब की र आपको सिंपल एक गूगल फॉर्म दिया गया है जिस पर जाके आपको अप्लाई करना है जिसका लिंक आपको मेरे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे वेकेंसी की तरफ ये एक बहुत अची वेकेंसी थी जो कि हर्याना गॉर्मनेंट में आई है सोसल वेकेंसी के लिए जिसमें दो साल का एक्स्प्रियंस मागा गया और चालिस अजार की यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी तो चलिए मुव टुवार्ज दर नेक्स्ट वेकेंसी जिसके बारे माद हम मुल्क चर्चा करेंगे वह आया है आपको एक एंजियो से परम लेकेंसी आई है पोड्यक कोडिनेटर पोस्ट है और जो लोकेशन की बात करें तो छतरपूर मद बर्देश है और लास्ट डेट ऑफ अप्लाइंग दिस अप्लिकेशन इस ट्वेंट अप मार्च 2021 यानि कि 20 मार्च से पहले आपको यह अप्लाई कर देना है यहाँ एक इम पिर सीवी और साथ ही अगर मांगा गया है तो जितना भी आपका टेस्टीमोनियल है उसको भी अटेच करना नहीं भूले बात करें पर्थम की तो पर्थम इस लुकिंग फॉर दे क्वालिफाइड अन दे कंपिटेंट पर्शन फॉर पोर्जेक्ट कोडिनेटर पोजिशन कि अन्युर नहीं पिर बात क्वालिफ बात करेंजियर वी और स्क्वालिफेशन वी तो ए धितनायमोनियल है की तो उसकता मेंविशन और सुझेटर. चाहतरपूर दिस्टिक और मत्परदेश एंड है अल्टिमेट एकांटेबिलिटी फॉर दप्रोग्राम सक्सेस यानि कि जो चुकि यह प्रजेक्ट कॉडिनेटर का पोस्ट है तो प्रजेक्ट से जुड़ा हुआ जितनी भी जितना भी रिस्पॉंसिबिलिटी जाहे हो मैने करने से हो कॉडिनेट करने से हो इंप्लिमेंट करने से हो या भी किसी तरह का उसमें जो भी काम है उसको लग्या आपको इस पे काम करना होगा there are lots of your responsibility as the project coordinator they are given I will not discuss each but before applying you must go through each and every criteria and every details in very particular and concentrated and understandable manner मैं आपको एक एक points को समझना चाहिए if you are going to apply for the post so I will move towards the what is the educational and the experience qualification which is required for the project coordinator post in this organization professional master degree in social work, ruler management and development with the minimum experience of 7 years in the social sector ऐसे कोई भी candidate जिनोंने MSW कर रखा है साथ ही अगर उनके पास 7 years of work experience in social development sector है so they are the eligible for this post now what are the language and the skill which are required for this post are the are as follows like you have good command over the written and the spoken English as well as Hindi and you must have depth and the updated knowledge in the area of social development water sanitation especially in the program management excellent communication and the networking skills साथ ही cultural competence, essence of feasibility of cultural events, experience in the concept and the implementation of the large cultural and sporting events, knowledge of social accountability methods, analytical skill होना चाहिए, साथ ही good understanding of decision making and the policy process पे उसकी अच्छी पकर होना चाहिए तो these are the lots of like आपको MIS आना चाहिए, computer का knowledge होना चाहिए, media platform आपको handle करने आना चाहिए साथ ही जो digital data gathering कैसे करते हैं, उसका analysis करते हैं, कैसे करते हैं, report writing skill आपके पास आना चाहिए these are the lots of skills and which are required for this post तो ऐसे करने जो की MSW कर रखे है, साथ ही अगर 7th year का work experience है, they can apply for this project coordinator post in the organization which is civil society organization और last date आप याद रखेंगे, 20 March 2022 से उससे पहले आप apply कर ले तो ये था आज का update जहां पे मैं आपको बताई हूँ बहुत सारी job vacancy के अवारे में, जो की जुरा हुआ social work से, यहां पे NGO में एक job हमने बताया, साथ ही आपको government of haryana and the जो irrigation and water resource department haryana government है, वहां पे vacancy आई है, इसके बारे में हम लोगों ने आज चर्चा की तो फिर नए updates से साथ, नए वीडियो में फिर से मिलती हूँ आप सभी के साथ, stay tuned बने रही है मेरे साथ, अगर आप मुझे direct जुना चाहते हैं, you can join my telegram channel, जिसका लिंक आपको description box में मिलेगा, for this time, thank you very much.